से आगे। नेक्स्ट करना है आज क्लोरोफॉर्म से जो कन्वर्जन करनी है, ये कन्वर्जन वाला काम जरूर कर लेना सैटरडे तक, नहीं तो बाद में बोलना कि टाइम नहीं मिला स्कूल के पेपर से या कुछ भी था, कोई एक्सक्यूज मत देना उसमें। ये सैटरडे तक तुम्हारे पास टाइम है और एक थर्टी सेकंड का टाइम दूंगा सुनाने के लिए, इसलिए पक्का करके सुना देना मेरे को जरूर काम ये आज की कन्वर्जन इंक्लूड करके। तो इसमें नोट करना है, क्लोरोफॉर्म से स्टार्ट करनी है कन्वर्जन आज। पहली स्टिलबेंज, टोलेन, स्टिलबेंज हो जाएगा, टोलेन हो जाएगा, one three dinitrobenzene, one three dinitrobenzene, meta nitrobenzoic acid, para nitrobenzoic acid, meta nitrobenzoic acid, para nitrobenzoic acid, और इसी का मेटा नाइट्रोबेंजल्डिहाइड और पैरा नाइट्रोबेंजल्डिहाइड, मेटा नाइट्रोबेंजल्डिहाइड और पैरा नाइट्रोबेंजल्डिहाइड, ये कर लेते हैं। और इसके अलावा एक ले लेते हैं मैलिक एनहाइड्राइड, मैलिक एनहाइड्राइड, ये भी इंपॉर्टेंट कन्वर्जन हो जाएगी। मैलिक एनहाइड्राइड, इसके अलावा कौन सी कन्वर्जन आ जाएगी, एक ही ले लेते हैं, ये ऊपर ही लिया ना, मेटाब्रोमो आयोडोबेंजीन, थोड़ा सा चेंज हो जाएगा, मेटाब्रोमो आयोडोबेंजीन। फिर ले लेते हैं एक बहुत इंपॉर्टेंट बोर्ड के लिए, रिसोर्सिनॉल, रिसोर्सिनॉल, और दो यहाँ से ले लेते हैं, एक लेते हैं हम pyrolle, एक thiopene. कितनी हो जाएंगी अभी आज pyrolle और thiopene को मिलाकर?
Sixty seven.
Sixty seven. चलो अब नेक्स्ट टाइम जो होगी प्रोटेक्शन वाला पार्ट आएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है वो। अच्छा श्रेया सही है, प्रोटेक्शन वाला पार्ट आएगा, वो भी काफी इंपॉर्टेंट है, उसको भी करेंगे ढंग से। तो अब स्टार्ट कर रहे हैं यहाँ पे।
तो फर्स्ट में क्या लिखा है?
फर्स्ट में stilbenz, S T I L B E N Z.
Okay sir.
चलो नोट करना है, स्टार्ट कर रहे हैं कन्वर्जेंस। कितनी आज कितनी हो गई? एक दो तीन चार, चार और दो छह मानना बारह, दो और ऐड कर दी ना, मेटाब्रोमो बेंजल्डिहाइड और para, para bromo, meta nitro benzoic acid था तो मेटा नाइट्रो बेंजल्डिहाइड मेट और पैरा नाइट्रो बेंजल्डिहाइड ये ऐड कर देना।
बारह। yes sir, दो हजार कर दिए।
तो अब एक एक करके मैं तुम्हें पहले बता देता हूँ तरीका क्या है इसका। तरीका नोट करेंगे पहले। फर्स्ट इसमें रिएक्शन जो हमने नहीं की है इसके लिए इसमें टोलेन बन जाएगा, स्टिलबेंच बन जाएगा। हाँ अब नोट करेंगे यहाँ पे तरीका। डबल बॉन्ड से अगर ट्रिपल बॉन्ड चाहिए या अगर सिंगल बॉन्ड से ले रहा हूं मैं, मान लो इथेन है, इथेन से मैंने तुम्हें बोला बनाओ तुम प्रोपाइन, इथेन से प्रोपाइन, तो इसमें डबल बॉन्ड से सिंगल बॉन्ड भी आ जाए, डबल बॉन्ड से ट्रिपल बॉन्ड भी आ जाएगा और सिंगल बॉन्ड से ट्रिपल बॉन्ड भी आ जाएगा। इसलिए इंपॉर्टेंट है, पहले डालेंगे हमेशा सी एल टू सनलाइट, तो उससे आ जाएगा C H three C H two C L, फिर डाल देंगे अल्कोहलिक के ओ एच, बीटा एलिमिनेशन होगा, पता ना ये इथीन क्या होगा, बीटा एलिमिनेशन, क्या मिल जाएगा इथीन, सी एल यहां से बाहर निकलेगा तो एच बीटा से, beta elimination, beta anti elimination लिख देना हमेशा ये बीटा एंटी एलिमिनेशन। सी एल अगर ऊपर से हट रहा है तो एच नीचे से हटेगा, सी एल ऊपर से हट रहा है तो एच नीचे से, बीटा एंटी एलिमिनेशन। आप इसमें डालेंगे B R two C C L four, तो डबल बॉन्ड हटके सिंगल बॉन्ड बन जाएगा और बी आर बी आर लग जाएगा, बी आर यहाँ पे और बी आर नीचे, एंटी एडिशन ऊपर नीचे लग जाएंगे, एंटी एडिशन लिख देना। B R two C C L four का क्या होता है, एंटी एडिशन। अब उसके बाद हम डालेंगे कोई स्ट्रॉन्ग बेस जैसे एन एन एच लिक्विड अमोनिया। हालांकि कन्वर्जन में हम अल्कोहलिक केओएच भी यूज कर लेते हैं, लेकिन अल्कोहलिक केओएच ना करेगा नहीं प्रॉपर इसका एलिमिनेशन, एन एन एच लिक्विड अमोनिया कह लो, या अगर मैं अल्कोहलिक केओएच डालता हूं तो मैं बता देता हूं तुम्हें अल्कोहलिक केओएच का काम क्या होता है, एच बी आर को बाहर निकालना। क्लियर, एच अल्कोहलिक केओएच का काम क्या है, एच बी आर को बाहर निकालना। ये निकला एच बी आर, देखो ये निकाला। अगर हमने एन एन एच अमोनिया डाला है तो दो, दो एच बी आर बाहर निकलेंगे, एंटी एलिमिनेशन, बीटा एलिमिनेशन होगा। और अगर अल्कोहलिक केओएच डाला ना तो यही जितना पार्ट दिखाया वही आंसर आएगा, और आंसर आएगा C H B R double bond C H two. ये भी ऐड कर देना कन्वर्जन में ताकि तुम्हें दोनों याद रहे, ताकि तुम्हें दोनों याद रहे। अल्कोहलिक केओएच में ओ आर नेगेटिव है, वो थोड़ा सा वीक बेस होगा, किससे, N H two negative से। ये स्ट्रॉन्गर बेस है, सबको पता है, ये सबको पता है, ये हमने कर लिया है माइनस आई इफेक्ट में। माइनस आई इफेक्ट आता है तो बेसिक करेक्टर डिक्रीज होता है, माइनस आई ओ का ज्यादा होता है, एन का थोड़ा कम होता है।
तो इसे NH2 minus better base है then OR negative. तो NH2 minus डालेंगे तो दो HBr बाहर निकलेंगे और अल्कोहलिक KOH डालेंगे तो एक HBr बाहर निकलेगा। हालाँकि बुक्स में कन्वर्जन में दे रखा है, डायरेक्ट इथाइन बना रखा होगा, इससे इससे भी डायरेक्ट इथाइन बना रखा होगा, लेकिन वो करेक्ट नहीं है। और कई बार बुक्स में ऐसे लिखा होता है first alcoholic KOH second NaNH2 liquid ammonia, तब मिल जाएगा ethyne. First alcoholic KOH second NaNH2 liquid ammonia, तो मिल जाएगा इथाइन। अभी मैं यहाँ पे डायरेक्ट NaNH2 liquid ammonia लिखूँगा, डायरेक्ट अगर मैं NaNH2 liquid ammonia लिखता हूँ तो दो HBr बाहर निकलेंगे इस तरीके से, और आंसर आ गया इथाइन। ये समझ आ गई बात है कि नहीं?
आ गई सर।
जैसे ये फर्स्ट, हाँ इसमें डाल दो यहाँ पे NaNH2 liquid ammonia, तो ये मिल जाएगा। दोनों कन्वर्जन कर लेना इसमें, ये भी कर लेना। ये कौन सी कन्वर्जन हो गई, one bromo, one bromo ethene, ये भी कर लेना कन्वर्जन ऐड कर लेना वन ब्रोमो इथीन को, सही ना। तो हालाँकि तुम तो इसमें डायरेक्ट बनाओगे। अब यहाँ पे तुमने क्या सीखा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज जो सीखी है, इथेन से इथीन तो तुम बना लोगे आसानी से, ये तो बहुत बार हो चुका है। इथेन से इथीन, इथेन से इथीन तुम आसानी से बना लोगे। मेन जो तुमने सीखा है यहाँ पे वो सीखा है इथीन से इथाइन, यानी डबल बॉन्ड से ट्रिपल बॉन्ड कैसे लाते हैं। तो उसके लिए पहले B R two C C L four, second N N H two liquid ammonia, पहले B R two C C L four, second N N H two liquid ammonia, ethene से इथाइन, ये अपना डबल बॉन्ड से ट्रिपल बॉन्ड। अच्छा कल इलेवंथ वालों की क्लास ना टू थर्टी पे होगी, मैं डाल दूँगा एक बार, टू थर्टी से क्लास होगी इलेवंथ वालों की। अच्छा नेक्स्ट अब है, ये मैं दोबारा याद करा देता हूँ, मैं इसको डायरेक्ट यूज करूँगा ऐसे, इथीन ये रहा, इसमें फर्स्ट डाला, नहीं मंडे की बात कर रहा हूँ मैं, मंडे की क्लास जो है इलेवंथ वालों की वो होगी टू थर्टी पे, फिर डाल देंगे second N N H two liquid ammonia, तो उससे आ जाएगा इथाइन। हाँ वंश, चलो इथीन से इथाइन मैं ऐसे यूज करूँगा डायरेक्ट, सही ना, इथीन से इथाइन मैं डायरेक्ट ऐसे यूज करूँगा, सही ना, इथीन टू इथाइन, ये याद ना, ये एक स्टेप में करूँगा, एक स्टेप में यूज करूँगा, इसको ध्यान रखना।
अच्छा अक्षय देखते हैं। स्कूल की है अक्षय?
No sir.
अच्छा वैसे है तेरी क्लास? है अक्षय?
Yes sir.
अच्छा अच्छा अक्षय मैं बात करता हूँ तेरे से अभी। ये आ गया समझ? यहाँ तक इथीन से इथाइन, क्लियर? इथीन से इथाइन ये बन जाएगा इससे। अंश इलेवेंथ की मैं बोल रहा हूँ। नेक्स्ट, नेक्स्ट आप CONVERSION करेंगे। अच्छा नेक्स्ट CONVERSION लिखेंगे अभी। अंश बाद में बात करता हूँ अभी। यहाँ पे हमने सीख लिया डबल बॉन्ड से triple bond, clear? Double bond से ट्रिपल बॉन्ड सीख लिया है। और इसके अलावा मेरे को जरूरत पड़ेगी, आ, इसके अलावा जरूरत पड़ेगी, चलो हाँ एक रिएक्शन की जरूरत पड़ेगी, Etard reaction. Gattermann Koch reaction करा दी है मैंने, Gattermann Koch reaction
Yes sir, करा दी।
Yes sir.
करा दी है, अच्छा हो चुकी है। Etard रिएक्शन ये याद कर लेना बोर्ड के लिए most important reaction, Etard reaction. Toluene से बेंजल्डिहाइड, नेम रिएक्शन अलग से लिखना और बताना कितनी हो गई रिएक्शंस। टोल्यून में डाला chromyl chloride, chromyl chloride reddish brown vapours होते हैं, solvent C S two, chromyl chloride C R O two C L two डाला, C R O two C L two, solvent C S two, solvent C S two, तो एक इंटरमीडिएट मिलेगा, जेमिनल कंपाउंड मिलेगा। ओ, ये इसको अलग से बनाना पड़ेगा, थोड़ा बड़ा है ये। ये जेमिनल कंपाउंड मिलेगा O C R C L two O H whole twice, O C R C L two O H whole twice, अलग से भी दिखा सकते हो। फिर इसका हाइड्रोलिसिस करते हैं एसिडिक या बेसिक मीडियम में, एसिडिक या बेसिक मीडियम में एच टू ओ चाइंस डाल दो या H two O H plus डाल दो, एच थ्री ओ प्लस भी लिख सकते हैं, सिंपली एच टू ओ भी लिख सकते हैं, तो मिलता है बेंजल्डिहाइड, तो मिलेगा बेंजल्डिहाइड। नाम जरूर क्या ना पेपर में, टोल्यूइन से बेंजल्डिहाइड, और गेटरमैन कोच में बेंजीन से बेंजल्डिहाइड था, टोल्यूइन से बेंजल्डिहाइड। और शॉर्टकट में यूज करेंगे जब, ये यूज नहीं करना शॉर्टकट में, अगर रिएक्शन पूछिए तो दोनों स्टेप दिखाने हैं। शॉर्टकट में यूज करेंगे तो लिख देना first C R O two C L two chromyl chloride in solvent C S two, in solvent C S two, और सेकंड लिख देना एच थ्री ओ प्लस या एच टू ओ चाइंस या एच टू ओ ओ चाइंस, उससे बेंजल्डिहाइड। डायरेक्ट रिएक्शन है ये। तो ये Etard रिएक्शन है, this is Etard reaction. ये कौन सी रिएक्शन है? Etard रिएक्शन। नोट कर लिया सबने ये?
Yes sir.
अब इसी की एक और फॉर्म है, वो भी नोट कर लेंगे। कन्वर्जेंस में क्वेश्चन कैसे भी आता है, रीजन ज़रूरी नहीं यही डाले। एक फॉर्म और है इसकी Etard रिएक्शन की, ये मैं रब कर रहा हूँ और लिख रहा हूँ दोबारा, ये हटा दिया मैंने यहाँ से, तुम लोग पूरा लिखना, बस इतना हटा दो। अब ये डायरेक्ट आंसर आएगा यहाँ पे, यहाँ डालना एसिटिक एनहाइड्राइड CCl4 या सॉल्वेंट CH2 के अंदर एसिटिक एनहाइड्राइड और जेमिनल डाई एसिटेट मिलेगा, geminal O C O C H three whole twice, O C O C H three whole twice, फिर एच टू ओ चांस डालेंगे तो बेंजाल्डिहाइड। और डायरेक्ट स्टेप करना है अगर C H three C O whole twice O, C H three C O whole twice O, C H three C O whole twice O, तो ये आ जाएगा इससे बेंजाल्डिहाइड। दोनों रिएक्शन Etard रिएक्शन है, टोल्यूइन से बेंजाल्डिहाइड, जो गेटरमान कोच की थी वो बेंजीन से बेंजाल्डिहाइड था, स्टीफन्स रिडक्शन किया तो बेंजोनाइट्राइल से बेंजाल्डिहाइड, बेंजीन के ऊपर सी एन, बेंजोनाइट्राइल से बेंजाल्डिहाइड। और एक रिएक्शन और है ऐसी, बेंजीन से बेंजाल्डिहाइड होगा, टोल्यूइन से बेंजाल्डिहाइड होगा, और क्या बेंजोनाइट्राइल से बेंजाल्डिहाइड होगा। एक रिएक्शन और है, रिएक्शन है Rosenmund रिएक्शन, वो भी नोट कर लो साथ साथ, Rosenmund रिएक्शन। ये क्वेश्चन पूरा आईआईटी एडवांस में आया हुआ है, which will give benzaldehyde, तो चारों ऑप्शन करेक्ट थे। Rosenmund रिएक्शन लिख रहा हूं मैं, Rosenmund reaction, R C O C L होता है, मैं जानबूझ के ये ले रहा हूं ताकि बेंजाल्डिहाइड बने। आर सी ओ सी एल होता है यहाँ पे, तुम लोग आर सी ओ सी एल लिखना वैसे। तो बेंजोइल क्लोराइड से बेंजाल्डिहाइड क्या डालेंगे इसके अंदर, लिंडार्स कैटलिस्ट, बताया वो मैंने क्या होता है, H two P D B S O four sulphur, H two P D B S O four sulphur, hydrogen in the presence of palladium partially poisoned by B S O four and sulphur, hydrogen supported over palladium and poisoned by barium sulphate and sulphur, ये करेगा पार्शियल रिडक्शन और HCl बाहर निकल जाएगा इस तरीके से, और एक ही H add होगा, रिडक्शन पार्शियल होगा। अगर इसमें मैंने BSO4 sulphur नहीं डाला होता तो ये आ गया बेंजाल्डिहाइड, बेंजाल्डिहाइड, और ये, ये है बेंजोइल क्लोराइड। नाम जरूर क्या नाम है, दोबारा बोल रहा हूं तुम्हें, बेंजोइल क्लोराइड। रिएक्शन का नाम है Rosenmund रिएक्शन, Rosenmund रिएक्शन।
Rosen R O S E N M U N D Rosenmund reaction benzoyl chloride से बेंजल्डिहाइड जैसे मैंने बोला एसिटिक एसिड से एसिटल्डिहाइड बनाओ थ्रू रोजनमंड रिएक्शन से एसिटल्डिहाइड बहुत सारे तरीके हैं, एक नहीं, बहुत सारे तरीके हैं। इसमें डाल दिया पहले PCl5 या SOCl2 या PCl3 तो CH3COCl आ जाएगा। इसमें डाल दिया हमने H2PdBSO4 sulphur H2PdBSO4 sulphur तो आ गया इथेनल। एसिटिक एसिड एसिड से इथेनल। और कोई तरीका बता सकता कोई? और कोई तरीका? और कोई तरीका?
Sir weak reducing agent
नहीं नहीं नहीं, इसमें वो करो ना, पहले वो डाल दो L I L H four तो C H three C H two O H आ जाएगा। फिर पीसीसी या हॉट कॉपर यहाँ पे L H L I A L H four
sir weak reducing agent से नहीं होगा?
नहीं डायरेक्ट नहीं होगा कभी। डायरेक्ट होता ही नहीं है कभी। ये ये एक तरीका नहीं, बहुत सारे तरीके और भी हैं। अभी तुम सिर्फ़ इतना करना। और अभी हम पढ़ रहे हैं नेम रिएक्शन कौन सी? Rosenmund reaction Rosenmund reaction acid halide से एल्डिहाइड मिलेगा। एसिड हैलाइड से एल्डिहाइड अच्छा एक चीज़ ध्यान रखना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसका, इस रिएक्शन का। HCHO इस रिएक्शन से प्रिपेयर नहीं होता। इस formaldehyde can not be prepared by this reaction क्योंकि फॉर्मल्डिहाइड को प्रिपेयर करने के लिए यहाँ पे हमें क्या चाहिए? HCHO इसको प्रिपेयर करने के लिए क्या चाहिए? HCOCl ये हटा देंगे। क्या चाहिए? HCOCl और फॉर्माइल क्लोराइड जो होता है, ये अनस्टेबल होता है रूम टेम्परेचर पे। Formyl chloride is unstable formyl chloride ये अनस्टेबल है इसलिए। F O R M Y L form ये अनस्टेबल है, ध्यान रखना। आंसर चेक करो बच्चों का तो ये लिखाते हैं कि H C H O unstable है। H C O C L unstable है रूम टेम्परेचर पे, इसलिए फॉर्माइल क्लोराइड प्रिपेयर फॉर्मल्डिहाइड प्रिपेयर नहीं होता। Formaldehyde can not be prepared by this reaction because because formyl chloride is unstable at room temperature. Formyl chloride is unstable at room temperature, इस वजह से। सही ना? फॉर्माइल क्लोराइड जो है वो अनस्टेबल है रूम टेम्परेचर पे, तो इसलिए प्रिपेयर नहीं होगा। समझ गए कि नहीं है?
Yes sir.
तो ये ध्यान रखना चीज का, सही ना? ये ध्यान रखना चीज का। तो अब ये हो गई रिएक्शन। इसके अलावा मेरे को ज़रूरत पड़ेगी Etard रिएक्शन बता दी तुम्हें मैंने, Etard रिएक्शन हो गई, और किसी बेंजोइक एसिड मेटा, बस बाकी ज़रूरत तो नहीं पड़नी चाहिए इसके अलावा। चलो यही रिएक्शन अभी यूज करके करते हैं, इन्हीं रिएक्शन की जरूरत पड़ेगी, इनके थ्रू हम कर सकते हैं क्वेश्चंस। तो अब जैसे मैंने तुम्हें बोला, अब करने ध्यान देंगे, पहले स्टील बेंच और टोलिन, ये रहा क्लोरोफॉर्म, क्लोरोफॉर्म ये रहा, प्रिपेयर करना है तुम्हें इससे स्टिल बेंच और टोलिन। ये stilbene C six H five C H double bond C H C six H five, इसको प्रिपेयर करना है क्लोरोफॉर्म से। ये ट्राई करो कैसे होगा। आगे वाले भी ट्राई करो, जो क्वेश्चन दिए हैं एक बार ट्राई करो। ट्राई करने के बाद मैं बताऊँगा तो ज्यादा अच्छा समझ आएगा। हर एक प्रोडक्ट का नाम जरूर लिखते रहा करो ताकि तुम्हें याद रहे कि तुम क्या बना रहे हो। और वुर्ट्ज रिएक्शन याद है ना सबको? Wurtz reaction.
Yes sir.
चलो करो फिलअप से इसका और आगे भी ट्राई करो। ये है स्टिल बेंच और ये ऊपर है टोलेन। करो ट्राई आगे।
सर बेंजीन से मिथाइल बेंजीन किससे बनेगा?
ये तू क्या पूछ रहा है इतना easy question?
Friedel Crafts.
Anurag try कर, सोच थोड़ा सा। नेम रिएक्शन है डायरेक्ट फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन।
हम्म, कर लिया? देखो जरा कौन बोलेगा? कोई भी इलेवन वाला बच्चा बोल सकता है इसमें आंसर? चलो ट्वेल्थ में से कोई? चलो फिर सुन लेंगे, अब देख लेंगे जल्दी से आंसर। मैं सारे कन्वर्जेंस बता रहा हूँ, कन्वर्जेंस बहुत इंपॉर्टेंट है, छोड़ना मत कोई भी, मैंने स्टार्टिंग में जो बताई है। देखेंगे, इकट्ठी सुनानी है आले एक सारी, कोई भी पार्ट्स में मत सुनाना कन्वर्जेंस, क्योंकि बहुत सारे बच्चे सुनाएँगे, तो इकट्ठा सुनाना सारा। कन्वर्जेंस जो नहीं सुनाएगा नेक्स्ट सैटरडे से क्लास नहीं मिलेगी उसको, ध्यान रखना चीज का।
कुणाल एक एक करके मत बोल, सारे इकट्ठा बोलना है। देखो पहले एजी हीट, फिर इथाइन से benzene, red hot iron tube. इतनी बार करवाने के बाद तो आयरन ट्यूब या कॉपर ट्यूब। उसके बाद बेंजीन से बेंजीन टोलिन फ्रीड का alkylation, C S three C L anhydrous C L C L three.
C S
तुम लोग हमेशा अलग अलग लिखना, मैं एक में दो करने करना तो तुम भी एक में दो मत करना। टोलिन आ गया, टोलिन से benzyl chloride, C L two sunlight या एन बी एस या N C S, B R आ जाएगा उससे। C L two F E मत डाल देना, गलत हो जाएगा बिल्कुल। C L two F E electrophilic substitution करता है, ये होगा free radical substitution. C L two sunlight से एच हटके सी एल लगता है, और बेंजीन का एच नहीं, ये आ गया। उसके बाद N A dry ether, sodium in presence of dry ether इस पार्ट का डबल हो जाता है, सी एल हटके इस पार्ट का डबल हो जाता है, बता रखा है ना ये, sodium in presence of dry ether.
yes sir.
फिर डाल देंगे alcoholic K O H, oh sorry C L two sunlight दोबारा, सी एल टू सनलाइट, कोई भी एच हटके, या तो इसका एच या इसका एच, कोई भी एक एच हटके सी एल लग जाएगा।
पहले
उसके बाद लगेगा अल्कोहलिक के ओ एच, तो आ गया डबल बॉन्ड, जिसे कहते हैं स्टिल बेंच, एक CONVERSION हो गई है। और डबल बॉन्ड से ट्रिपल बॉन्ड कैसे आता है?
वन पे B R two C C L four, उसके बाद N H liquid.
हाँ, Second पे,
B R two C L four के साथ एन H four.
सेकंड पे N N H two liquid ammonia, double bond से triple bond direct, N N H two liquid ammonia, ये दो CONVERSION हो गई हमारी। नेक्स्ट देखेंगे कौन सी है, नेक्स्ट देखेंगे एक बार, ये रहा, ये हो गई और एक ये हो गई। अब वन थ्री डाइनाइट्रोबेंजीन लेंगे और एक लेंगे, एक मिनट यहीं कहीं दिया था, रिसोर्सिनॉल या मेटाब्रोमोआयोडोबेंजीन, मेटाब्रोमोआयोडोबेंजीन रिसोर्सिनॉल, ये तीन CONVERSION करेंगे अब। चलो वन थ्री dinitrobenzene, chloroform, ethyne, benzene, one three dinitrobenzene, ये सबने कर लिया होगा। पहले एजी हीट, इसके बाद benzene red hot iron tube, इसके बाद बेंजीन से इसमें डाल दो concentrated H N O three plus concentrated H two S four, excess में, ये जरूर याद रखना, एक्सेस में।
एक NO2 आएगा। अब NO2 क्या है? मेटा डायरेक्टिंग सबने पढ़ा हुआ है, माइनस आर इफ़ेक्ट और मेटा डायरेक्टिंग, याद है कि नहीं सबको ये?
Yes sir.
NO2 group का माइनस आर इफ़ेक्ट होता है, मेटा डायरेक्टिंग होता है, सबको याद होगा ये। या फिर तुम लिख दो फ्यूमिंग HNO3, ध्यान रखना इस चीज का, ये सब ना लिख करके फ्यूम्स की फॉर्म में, वेपर्स की फॉर्म में फ्यूमिंग HNO3, इसका मतलब एक्सेस में रिएक्शन इसमें फास्ट होती है थोड़ी, ये लिख दो या तो। तो ये आ गया one three dinitrobenzene fuming HNO3। अब नेक्स्ट है metabromo iodobenzene, metabromo iodobenzene, Br और आई, बी आर और आई। अच्छा, मैंने क्या सैंडमियर और गेटरमान रिएक्शन कराई है? सैंडमियर, गेटरमान और डाइजोटाइजेशन
अभी नहीं कराई सर।
नहीं कर, ओहो अच्छा, अभी फिर इसको रोक दो इसको, क्योंकि इसको करने के लिए ना हमें पहले इस यहाँ पे जिनिन रिडक्शन करना पड़ेगा। जिनिन रिडक्शन नोट करना है तो नोट कर लो, मैंने लिख दिया तो नोट कर लो। NH4 whole twice S, IIT में बहुत बार आया हुआ है, NH4 whole twice S। एक ये माइल्ड रिड्यूसिंग एजेंट है, एक ही NO2 को NH2 में करेगा, एक NO2 को NH4 whole twice S भी लिखते हैं इसको, NH4HS भी लिखते हैं कई बार। तो एक NO2 जाएगा NH2 के अंदर, एक NO2 चला जाएगा NH2 के अंदर, इसको हम बोलते हैं जिनिन रिडक्शन। इस रिएक्शन क्या बोलते हैं? जिनिन रिडक्शन। दूसरा नाम है इसका सिलेक्टिव रिडक्शन। एक NO2 गया NH2 के अंदर, एक NO2 किसमें गया? NH2 में, और एक NO2 रह गया। अब इस NH2 से Br बना, अच्छा इसके लिए भी लंबा मेथड है, चलो अभी यही याद रख लो, मेटानाइट्रोएनिलीन जिनिन रिडक्शन तो याद रख लो, वो मैं बाद में बताऊँगा तुम्हें। जिनिन रिडक्शन है ये, Zinin reduction, meta nitro aniline, meta nitroaniline, meta nitroaniline. इसके लिए मेरे को ना तीन चार रिएक्शन बतानी पड़ेंगी, डाइजोटाइजेशन रिएक्शन, गेटरमान रिएक्शन और सैंडमियर रिएक्शन। तब मैं बताता हूँ कैसे करना है इसको। अभी तुम यहाँ तक रोक लो इसको, नेक्स्ट CONVERSION देखेंगे। नेक्स्ट जैसे अब क्लोरोफॉर्म से तुम्हें बनाना है मेटा नाइट्रोबेंजोइक एसिड और पैरानाइट्रोबेंजोइक एसिड। इथाइन फिलअप करना है अब, benzene, toluene, benzoic acid, meta nitrobenzoic acid, करो जल्दी से। और एक है NO2, चलो ये दो CONVERSION दिए हैं मैंने, इसमें ही जल्दी से करेंगे इसको। बहुत अच्छा कुणाल, हाँ कर लिया है। देखो उधर पहला एजी हीट, जल्दी देखेंगे थोड़ा सा। Red hot iron tube, next benzene से टोल्यूइन, तो C H three C L, A L C L three anhydrous. अब इसके बाद अगर मेरे को पैरा चाहिए, अगर मेरे को पैरा नाइट्रो चाहिए तो पहले मैं इसका क्या करूँगा, सी एच थ्री है डोनेटिंग ग्रुप, यानी ये ऑर्थोपैरा डायरेक्टिंग है, तो पहले करेंगे नाइट्रेशन। नाइट्रेशन कैसे होता है सबको पता है, ये concentrated H N O three, concentrated H four, तो इससे एनओ टू ग्रुप आता है, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन, एनओ टू प्लस आता है, ये आ गया। अब सी एच थ्री से सी ओ एच कैसे बनता है, कोई भी राउंड वाला बच्चा, सी एच थ्री का डायरेक्ट सी एच सी ओ एच कैसे बनता है, बेंजीन के ऊपर अगर है, नहीं याद, के टू सी आर टू सेवन, हाँ किसने बोला ये,
के एम एन ओ फोर से। अनुराग।
अनुराग टू इलेवंथ में है। K two C R two seven H plus, K two C R two O seven H plus, ये डाल देंगे एसिडिफाइड पोटेशियम डाइक्रोमेट, या फिर एल्कलाइन के मैंने four first second dilute H four. तुम लोग पढ़ नहीं रहे हो, नेक्स्ट ध्यान रखना, मैं सैटरडे के बाद से नहीं एंट्री दूँगा ऑर्गेनिक वाले बैच में, तो इसे कर लेना। CONVERSION सुनानी सारी, ऑक्सीडाइजिंग रिड्यूसिंग एजेंट्स करना है तुम्हें और CONVERSIONS, जो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स खत्म किया मैंने भी। तो ये तरीका है बनाने का पैरानाइट्रो। और मेटानाइट्रो बनाना है तो पहले मैं इस डोनेटिंग ग्रुप को कन्वर्ट करूँगा विड्रॉइंग ग्रुप में, क्या सी ओ एच के अंदर। अभी मैंने किया ऊपर K two C R two seven H plus डाल दो, या फिर फर्स्ट एल्काइन के अंदर four second dilute H two four, उससे भी बन जाएगा। अब उसका नाइट्रेशन करेंगे तो मेटा पे आएगा। Concentrated H N O three plus concentrated H two four. तो ये ये दोनों CONVERSION बहुत इंपॉर्टेंट है बोर्ड के लिए भी। इससे थोड़ा सा बेसिक्स भी क्लियर होते हैं कि अगर प्लस आर इफेक्ट वाला ग्रुप है तो पैरा वाला आंसर आएगा और माइनस वाला लगाओगे तो मेटा वाला आएगा आंसर। ये आ गया। और अब एक CONVERSION मैंने इसके आगे बनाई थी मेटानाइट्रोबेंजल्डिहाइड और पैरानाइट्रोबेंजल्डिहाइड, यानी बस तुम्हें क्या करना है उसके अंदर, मैं डायरेक्ट आंसर बताऊंगा उसका, मेटानाइट्रोबेंजल्डिहाइड और पैरानाइट्रोबेंजल्डिहाइड। ये हटा रहा हूं मैं ग्रुप यहां से, ये आ गया सी एच ओ, ऊपर से हटा रहा हूं मैं, और ये लगा दिया सी एच ओ। ये कैसे आएगा?
Etard, Etard
Kunal मत बोला कर तू, तू और अनुराग दोनों को नहीं बोलना ना अभी, और बाकी और भी ड्रॉपर्स हैं वो नहीं बोल रहे कोई भी, जब पूछूंगा तब बोलना है अनुराग, ये अनुराग को भी और कुणाल को भी। अच्छा इसमें कैसे होगा? C S three C H O अभी बताया मैंने, Etard reaction, first C R O two C L two C S two, second H three O plus, ये Etard रिएक्शन, नाम भी लिखना इसका ताकि तुम्हें रिएक्शन भी याद हो। Etard रिएक्शन है ये, क्या रिएक्शन है ये? Etard. और ऊपर भी ऐसे ही करेंगे, K two C R two seven H plus नहीं डालना है, Etard रिएक्शन लगानी है। फर्स्ट मैं इधर दूसरे वाले Etard लगा रहा हूं, दो थी ना, C S three C O whole twice O, C S three C O whole twice O, second H three O plus, second वाली Etard, समझ गए कि नहीं? ये सेकंड वाली Etard रिएक्शन लगाई है, C S three C O whole twice O H three O plus. क्या मेटा वाली रिएक्शन में एक स्टेप कम होगा, बता सकते हो कहां पे कम होगा? अब कोई बोले कुणाल, अनुराग, अब तुम में से बोल सकते हो, मेटा वाले में एक स्टेप कम होगा और कहां पे कम होगा वो?
सर बेंजीन से डायरेक्ट सी एच ओ बन सकता है।
बहुत अच्छे कुणाल, बेंजीन से डायरेक्ट सी एच ओ कैसे बनेगा?
गैटरमैन को।
गैटरमान कोच रिएक्शन, बेंजीन से डायरेक्ट बन सकता है बेंजल्डिहाइड, ये बेंजीन से डायरेक्ट, ये देखो उधर, ये डायरेक्ट बनेगा Gattermann Koch reaction. First CO plus HCl anhydrous AlCl3 और CS2 के अंदर, CO यही आएगा, फर्स्ट सेकंड नहीं आएगा इसमें, एनहाइड्रस AlCl3 catalyst यानी लुईस एसिड और साथ में CS2 solvent AlCl3 और CS2 solvent, लिख लेना तुम लोग, ये कराई हुई रिएक्शन एनहाइड्रस AlCl3 और CS2 solvent के अंदर, तो उससे डायरेक्ट बन जाएगा। तो स्टेप्स ऐसे कम करने हैं, ऐसे कम करने हैं स्टेप्स ये। तो आज रिएक्शंस कितनी हो गई, शायद एक दो रह गई हैं, वो नेक्स्ट टाइम करेंगे। एक बार फिर भी देख लेते हैं कि कौन सी रिएक्शंस रह गई हैं।
ये स्टिलबेंज हो गया, टोलिन हो गया, वन थ्री डाइनाइट्रो बेंजीन हो गया, मेटानाइट्रो बेंजोइक एसिड हो गया, मेटानाइट्रो बेंजोइक एसिड हो गया, मैलिक एनहाइड्राइड ये रह गया एक, और ये वाला नेक्स्ट टाइम, बाकी नेक्स्ट टाइम हो पाएंगे। ये चलो pyrolle और thiopene भी देख लेते हैं एक बार। एक ये नोट कर लेना जल्दी से। बेंजीन में अगर मैं डालता हूँ V two O five, benzene में अगर डाल देते हैं V two O five five hundred degree Celsius पे, डायरेक्ट मिलता है मैलिक एनहाइड्राइड। बेंजीन के बॉन्ड टूट जाएंगे और ये मिल जाएगा मैलिक एनहाइड्राइड, मैलिक एनहाइड्राइड। बेंजीन में अगर we to O five डालेंगे तो मैलिक एनहाइड्राइड। और इथाइन में अगर अमोनिया डाल देंगे, हीट करेंगे तो pyrolle, और सल्फर डाल देंगे तो thiopene, thiopene.